Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. JSSC CGL 2022 के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, आप कर लीजिए। किसी भी तरह की दिक्कत है तो उसके लिए वीडियो बनाया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। ओके, तो परेशानी आपको नहीं होनी चाहिए। इसमें क्या है कि जो paper 3 है, तो paper 3 में झारखंड का जो सेक्शन है इससे 40 से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और यही कारण है कि इसमें झारखंड सामान्य अध्ययन के बहुत सारे टॉपिक्स को एक साथ कवर कराया जा रहा है। ओके, झारखंड इतिहास में, झारखंड इतिहास में अभी हम लोग झारखंड का क्षेत्रीय राजवंश पढ़ रहे हैं। लास्ट क्लास जो था लेक्चर नंबर 12, उसमें हम लोगों ने nagvansh के बारे में पढ़ा था। nagvansh के 3 राजाओं के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था और आज जो है ये लेक्चर नंबर 13 है, इसमें हम लोग nagvansh, nagvansh में जो लोधी वंश के समकालीन राजा हुए और मुगल के जो समकालीन राजा हुए तो उनके बारे में पढ़ेंगे। हम लोग आज पढ़ेंगे प्रताप कर्ण के बारे में। ये प्रताप कर्ण है, प्रताप राय नहीं है। प्रताप राय वो है जिन्होंने राजधानी सबसे पहले nagvansh की जो राजधानी परिवर्तन हुई थी वो प्रताप राय ने की थी। ओके, सुतियांबे से कहाँ चोटिया किया गया था। ये प्रताप कर्ण दूसरे हैं। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे छत्रकर्ण। छत्रकर्ण के बाद हम लोग पढ़ेंगे वैरीसाल। ये वैरीसाल जो है, अगर आप नागवंशावली देखेंगे तो वैरीसाल के जस्ट बाद आते हैं दुर्जन साल। ओके, दुर्जन साल वही जिन्होंने जहांगीर, जिनको जहांगीर ने कैद करवाया था ग्वालियर में 12 साल तक, तो इनके जस्ट बाद उनका नाम आता है। लेकिन वैरीसाल के बाद जो है बहुत सारे फैक्ट्स को आप देखेंगे, बुक्स को देखेंगे तो वैरीसाल के बाद जिनका नंबर आता है वो है मधुकर्ण शाह। वो है मधुकर्ण शाह। ये वही मधुकर्ण शाह है जिनके समय में अकबर के सेनापति जो है आक्रमण करते हैं 1585 में, और ये फर्स्ट टाइम होता है कि ये जो है मुगलों के अधीन आते हैं। ओके, तो ये हो गया मधुकर्ण शाह, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। और उसके बाद हम लोग जानेंगे कि किस तरह झारखंड के क्षेत्र में, झारखंड के क्षेत्र में हीरा पाए जाने की चर्चा मिलती है। यही कारण था, हीरा ही तो एक रीजन था जिसके कारण दुर्जन साल को कैद कर लिया गया था। तो आज हम लोग ये भी जानेंगे कि किस तरह की चर्चा हीरा पाए जाने की थी झारखंड के क्षेत्र में, और इन सब शासकों के बारे में जानेंगे। इसके पहले हम लोगों ने जो पढ़ा है थोड़ा सा मैं आपको रिवीजन करवा देता हूं ताकि लिंक जो है बना रहे, क्योंकि ये पूरी तरह से कहानी और फैक्ट्स को साथ में रखकर मैं बता रहा हूं। सबसे पहले मैंने आपको बताया था फनी मुकुट राय के बारे में। फनी मुकुट राय के बारे में, फनी मुकुट राय मैंने बताया था कैसे मदरा मुंडा जो है अपना सत्ता हस्तांतरित करते हैं फनी मुकुट राय को, और फनी मुकुट राय जब राजा बनते हैं तो फिर ये जो है nagvansh की स्थापना करते हैं, क्योंकि ये खुद एक नाग हैं, लेकिन इनके पिता जो हैं वो मदरा मुंडा नहीं है। कौन है इनके पिता जो है वो पुंडरीक नाग हैं और पार्वती हैं माता पिता। ठीक है, तो फनी मुकुट राय ये राजा बनते हैं। और फिर इनके बाद फनी मुकुट राय के बाद मैंने आपको बताया था प्रताप राय।
प्रताप राय मैंने आपको बताया था। तो प्रताप राय के समय मैंने आपको बताया था कि समुद्रगुप्त की सेना झारखंड के क्षेत्र से होते हुए साउथ की तरफ जा रही थी, तो यहीं से स्टार्ट हो जाता है कि ये अपनी राजधानी में सुरक्षित महसूस नहीं करते हैं और जरूरत होती है राजधानी परिवर्तन की। और फर्स्ट टाइम जो है nagvansh के राज्य की जो राजधानी है, पहले क्या हुआ था, पहले था सुतियांबे, जिसको फनी मुकुट राय ने बनाया था, और सुतियांबे से राजधानी को परिवर्तित करके चोटिया कर लिया जाता है। ओके, ये फर्स्ट टाइम देखने को मिलता है। उसके बाद मैंने आपको बताया मुकुंद राय के बारे में। मुकुंद राय ये वही हैं जिनके समय में झारखंड के क्षेत्र में, कहने का मतलब छोटा नागपुर का जो क्षेत्र है, तो उस समय नरबलि की प्रथा देखने को मिली थी। नरबलि की प्रथा देखने को मिली थी और ये वही नागवंशी राजा हैं जिनकी मृत्यु नाव से नदी में डूब जाने के कारण होती है। ठीक है, उसके बाद मैंने आपको बताया था कंचन राय के बारे में। कंचन राय ये वही राजा हैं जिनके समय में झारखंड के क्षेत्र में 12 वर्ष का भीषण अकाल होता है और फिर इनके समय में जनी शिकार की प्रथा देखने को मिलती है। मैंने आपको ये सब डिटेल में पढ़ाया। ओके, अब आपको ये पता होना चाहिए कि जनी शिकार ये जो त्योहार है ये हर 12 वर्ष में क्यों मनाया जाता है। ओके, ये हो गया। फिर मैंने आपको बताया था भीमकर्ण के बारे में। भीमकर्ण ये वही राजा हैं जो दूसरी बार राजधानी परिवर्तन करते हैं। ओके, भीमकर्ण, इनके पहले जितने भी नाम हुए वो राय के साथ होते थे, लेकिन इनमें हम लोग कर्ण देखते हैं। क्यों? क्योंकि इनके समय में, भीमकर्ण के समय में कलचुरी शासक जो हैं वो छोटा नागपुर के क्षेत्र में आक्रमण करते हैं। जो कलचुरी शासक होते हैं उनका नाम क्या होता, क्या होता है? लक्ष्मी कर्ण। तो लक्ष्मी कर्ण के नाम से जो है ये जो ये कर्ण लगा हुआ है, तो ये अपने नाम में ये जोड़ लेते हैं। जब इन पर ये आक्रमण करते हैं, लक्ष्मीकर्ण भीमकर्ण पे आक्रमण करता है, लेकिन लक्ष्मीकर्ण पराजित हो जाता है। ये कलचुरी शासक है, तो फिर ये जो अपने नाम में इस नाम को जोड़ लेता है भीमकर्ण। और अब से जो है हम लोग कर्ण की उपाधि देखेंगे कुछ समय तक। फिर ये है वैरी साल तक जो है, वैरी साल तक जो है एक नया नाम फिर हम लोग को देखने को मिलेगा, यहाँ से साल लगा हुआ रहेगा। ओके, ये हो गया। मैंने आपको बताया था यहाँ पर बरवा की लड़ाई के बारे में। बरवा की लड़ाई, बरवा की लड़ाई जो है ये रक्सेल और भीमकर्ण के बीच में हुआ था। ओके, फिर मैंने आपको बताया फेनुकरण के, फेनुकरण राय, फेरू, फेनुकरण राय, तो ये जो है फेनुकरण राय ये खिलजी वंश के समकालीन थे। फिर मैंने आपको बताया शिवदास कर्ण, शिवदास कर्ण, शिवदास कर्ण जो है ये तुगलक के समकालीन थे। ओके, ये सब मैंने आपको बता दिया है। और उसके बाद मैंने बताया था उदय कर्ण। उदय कर्ण जो है ये जो है सैयद वंश के समकालीन इकलौते राजा थे उदय कर्ण। ठीक है, तो अब जो है हम लोग आगे देखेंगे। देखिए अब क्या है कि लोधी वंश का शासन स्टार्ट हो जाता है दिल्ली सल्तनत में, लोधी वंश। और इस समय जब भारत में लोधी वंश का शासन था, मतलब दिल्ली के क्षेत्र में लोधी वंश का शासन था, तो उस समय झारखंड के क्षेत्र में nagvansh का शासन था। और nagvansh के जो राजा हुए, nagvansh के जो राजा हुए पृथ्वीकरण, पृथ्वीकरण राय, प्रतापकर्ण, प्रतापकर्ण, देखिए कर्ण या फिर कर्ण ये अलग-अलग जो है, है लेकिन एक ही नाम है। अलग-अलग पुस्तक में आपको देखने को मिलेगा, कहीं-कहीं प्रताप कर्ण लिखा रहेगा, कहीं-कहीं प्रताप कर्ण लिखा रहेगा। ओके, फिर छत्र कर्ण, उसके बाद विराट कर्ण और फिर सिंधु कर्ण। तो ये पांच लोग जो हैं ये लोधी वंश के समकालीन थे। तो प्रताप कर्ण को स्टार्ट करने से पहले मैं छोटा सा आपको एक चीज बता रहा हूं। उड़ीसा के जो शासक थे उनका नाम था गंगराज। गंगराज, ये जो घटना है ये लोधी वंश के समकालीन ही ये घटना है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। तो गंगराज जो हैं, तो उस समय क्या स्थिति थी कि झारखंड के क्षेत्र में, झारखंड के क्षेत्र में गंगराज का अधिकार हो गया था और इनका जो है संथाल परगना के क्षेत्र तक, संथाल परगना हो गया, हजारीबाग, यहाँ तक इन्होंने शासन स्थापित कर लिया था। और ये जो हैं, अ, गंगराज जो हैं दक्षिण पूर्वी भारत का शक्तिशाली राजा बन गया था। ओके, और दक्षिण पूर्वी भारत की बात हो रही है, पूरे भारत की बात नहीं हो रही है। और उड़ीसा जो है, उड़ीसा ये इसका केंद्र बन गया था। उड़ीसा के साथ झारखंड लगा हुआ है, झारखंड के संथाल परगना और हजारीबाग का जो क्षेत्र है ये गंगराज के अधिकार में आ गया है। ओके, तो कभी क्वेश्चन आए कि किस, अ, उड़ीसा के किस शासक के अधिकार में झारखंड का क्षेत्र आ गया था, अ, नागवंशों के समय, तो आंसर क्या हो जाएगा, गंगराज हो जाएगा। ओके, चलिए आगे हम लोग देखते हैं, nagvansh में आते हैं। nagvansh में अगर आप देखेंगे नागवंशावली को, नागवंशावली को, नागवंशावली को किसने लिखा है? इसे लिखा है बेनीराम मेहता ने, बेनीराम मेहता ने। ओके, तो नागवंशावली अगर आप देखेंगे तो उसी में ये चर्चा है कि इस समय, जिस समय की अभी बात हो रही है, लोधी वंश के समकालीन की बात हो रही है, तो इस समय nagvansh में, nagvansh का जो क्षेत्र था, nagvansh के जो राजा हुए, तो उसमें घटवारों ने आक्रमण कर दिया। घटवारों का आक्रमण देखने को मिलता है। अब किस तरह का आक्रमण हुआ था, इसके परिणाम क्या हुए, इसी से एक दो क्वेश्चन बन जाता है। ओके, तो इसी को हम लोग देखते हुए चलेंगे। ये समय है प्रताप कर्ण का। तो प्रताप कर्ण जो है, प्रताप कर्ण, तो प्रताप कर्ण के समय क्या होता है, ये जो है ये लोधी वंश के समकालीन, समकालीन है, लोधी वंश के समकालीन है, ठीक है, लोधी वंश के ये समकालीन है, पहला चीज। दूसरा ये है कि जब ये शासक थे तो उस समय घटवारों ने विद्रोह कर दिया। घटवारों ने तो विद्रोह किया ही किया, घटवारों का विद्रोह तो हुआ ही हुआ, साथ ही साथ तमाड़ के राजा भी, तमाड़ के राजा भी इनके साथ मिलकर, घटवारों के साथ मिलकर इनका जो है विद्रोही ये बन गए। घटवारों के राजा, घटवारों के जो लोग थे और तमाड़ के राजा, ये जो है प्रताप कर्ण का विद्रोह करते हैं। ये पहला चीज। अब होता ये है कि उस समय nagvansh की जो राजधानी है क्या है, खुखरा है, ठीक है, खुखरा। तो ये जो राजधानी है खुखरा, तो खुखरा में ये जो है तमाड़ के राजा, तमाड़ के जो राजा हैं खुखरा में आक्रमण करते हैं और इसकी घेराबंदी करके, खुखरा की घेराबंदी करके प्रताप कर्ण को बंधक बना लेते हैं, ठीक है। तमाड़ के जो राजा हैं ये खुखरा में आक्रमण करते हैं और नागवंशी शासक प्रताप कर्ण को इसी क्षेत्र में बंदी बना लेते हैं, ठीक है। अब किसी तरह से प्रताप कर्ण क्या करता है, उस समय खैरागढ़ के एक राजा थे, खैरागढ़ के एक राजा थे, उनका नाम था राजा बागदेव, राजा बागदेव। तो किसी तरह से देखिए ये जो है राजा बागदेव और तमाड़ के राजा और घटवारों के साथ इनका जो है संबंध सही नहीं था। मतलब जो बागदेव थे ये एक तरह से इनके दुश्मन थे, तो दुश्मन है इसका और ये दुश्मन है, तो दोनों दोस्त हो गया। तो किसी तरह से प्रताप कर्ण जो है इनके पास संदेश भिजवाता है मदद के लिए कि आप मेरी मदद कीजिए, ओके। इन्हें पता चलता है कि इन पर जो है आक्रमण हुआ है, तमाड़ के राजा और घटवारों ने आक्रमण किया है और प्रताप कर्ण को बंदी बना के रखा हुआ है। तो ये जो बागदेव है ये इस क्षेत्र पर आक्रमण करते हैं। क्यों आक्रमण करते हैं? प्रताप कर्ण की सहायता के लिए और इनको पराजित करने के लिए, तमाड़ के राजा और घटवारों को पराजित करने के लिए, ठीक है। और होता भी यही है कि राजा बागदेव जो है ये तमाड़ के राजा को पराजित कर देते हैं, ओके। और पराजित करके फिर प्रताप कर्ण ये छूट जाते हैं और खुश होकर प्रताप कर्ण क्या करता है, प्रताप कर्ण क्या करता है, खुश होकर के प्रताप कर्ण जो है कर्णपुरा का क्षेत्र, कर्णपुरा का जो क्षेत्र है ये कर्णपुरा का क्षेत्र बागदेव को दे देते हैं, ओके, बागदेव को दे देते हैं। कौन देते हैं? प्रताप कर्ण। क्यों देते हैं? क्योंकि बागदेव ने प्रताप कर्ण की मदद की है तमाड़ राजा के अगेंस्ट में, ओके। तो ये पहला पॉइंट हो गया, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं छत्रकर्ण के बारे में। छत्रकर्ण के बारे में तो छत्रकर्ण का क्या है कि ये भी जो है लोधी वंश के समकालीन है, ओके, ये भी जो है लोधी वंश के समकालीन थे।
और यहाँ पर एक क्या है कि मैंने आपको बताया था भीमकर्ण के समय, भीमकर्ण के समय मैंने आपको बताया था कि जब बरवा का लड़ाई होता है भीमकर्ण और रक्सेल के अगेंस्ट में, और रक्सेल के साथ, तो ये जो है वासुदेव, वासुदेव की मूर्ति प्राप्त करते हैं। एक वासुदेव की मूर्ति आपको यहाँ भी देखने को मिलेगी। ये जो है छत्रकर्ण, ये कोराम्बे में, ये जो है कोराम्बे में वासुदेव की मूर्ति स्थापित करते हैं। वासुदेव की मूर्ति ये जो है स्थापित करते हैं कोराम्बे में, वासुदेव की मूर्ति स्थापित करते हैं। ठीक है, और ये जो है ये कैसे पता चलता है, देखिए जहां जहां जरूरत हो रही है मैं आपको रेफरेंस बता दे रहा हूं, और मैं ये चाह रहा हूं कि आप एक बार अगर नोट्स बना रहे हैं, एक बार पढ़ रहे हैं, तो ये डिटेल में पढ़ें आप, ताकि बाद में किसी तरह का कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि झारखंड का जो ऐसे ही जो फैक्ट्स लिखा रहता है सारे बुक्स में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती देखने को आपको मिलेगी। तो एक बार आप पढ़िए और अच्छे से पढ़िए, और जब क्वेश्चन कराया जाएगा तो इन्हीं सबको फिर से रिपीट किया जाएगा। कोशिश यही होगी कि क्वेश्चन को इस तरह से रखा जाए कि इन सभी चीज़ों का रिपीटेशन हो जाए, ताकि ये सारी चीज़ आपको आसानी से याद हो जाए। ओके, तो कोराम्बे में वासुदेव की मूर्ति स्थापित होती है। ये कैसे पता चलता है? ये पता चलता है दृगपाल राम, दृगपाल राम देवघरिया, इनका एक काव्य है। इसी काव्य से हमें पता चलता है कि छत्रकर्ण जो कि सल्तनत काल के लोधी वंश के समकालीन एक नागवंशी राजा थे, तो इन्होंने कोराम्बे में एक वासुदेव की मूर्ति स्थापित की थी। ओके, एक वासुदेव की मूर्ति भीमकर्ण ही प्राप्त करते हैं, किससे? रक्सेलों से बरवा की लड़ाई में जब ये जीत जाते हैं। ये हो गया। और ये जो मूर्ति है, देखिए मैंने इतना इंपॉर्टेंस देके क्यों बताया इस चीज को, अभी आपको समझ में आएगा। देखिए अब कहानी को जोड़ते चलिए। ये जो कोराम्बे में, बहुत लोगों को समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। कोराम्बे में ये जो वासुदेव की मूर्ति है, ये जो वासुदेव की मूर्ति है, इसी मूर्ति से प्रसन्न होकर, इसी मूर्ति से प्रसन्न होकर जो वैष्णव संत थे, वैष्णव संत थे, उनका नाम क्या था? चैतन्य, चैतन्य प्रभु, चैतन्य महाप्रभु। ये जब वैष्णव संत चैतन्य महाप्रभु ये जब मथुरा जा रहे थे झारखंड के क्षेत्र से होते हुए, तो इस मूर्ति से प्रभावित होकर ये इस क्षेत्र में रुके थे। पंच परगनिया के क्षेत्र में इनका ठहराव होता है। क्यों? इसी वासुदेव मूर्ति से आकर्षित होके। ओके, और ये जो घटना है, ये घटना खुद वैष्णव संत चैतन्य महाप्रभु ने, इनका जो चैतन्य चरितामृत है, चैतन्य चरितामृत है, इसमें इन्होंने इस चीज की चर्चा की है। साथ ही साथ झारखंड का जो भौगोलिक क्षेत्र है उसके बारे में चर्चा की गई है। तो ये था छत्रकर्ण के बारे में। ओके, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। देखिए जिस जिस नागवंशी शासक से इंपॉर्टेंट पॉइंट बन रहा है मैं आपको बताते चल रहा हूँ, सभी को नहीं पढ़ना है, लेकिन जिनसे क्वेश्चन बनता है, जिनसे फैक्ट्स जुड़े हुए हैं, उनको तो बताना होगा। और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हर चीज़ को कहानी से जोड़ते हुए आपको समझाऊं, जो कि झारखंड के बुक्स में ये बहुत कम मिलता है। ओके, चलिए अगला पॉइंट है वैरीसाल। वैरीसाल ये आपको जो मैं बता रहा हूँ एक बुक में नहीं मिलेगा। ओके, एक बुक में ये नहीं मिलने वाला नहीं है, बहुत सारे बुक में है। तो वैरीसाल जो है, वैरीसाल जिनका एक और नाम है भूपति राय, भूपति राय, ठीक है। देखिए भूपति राय था, लेकिन ये वैरीसाल अपना नाम कर लेते हैं और यहाँ से हमें देखने को मिलेगा साल की उपाधि। बस एक और होता है मधुकर्ण, जिसमें कर्ण की उपाधि लगा हुआ है, दुर्जन साल, साल लगा हुआ है, तो ये यहीं से स्टार्ट होता है। ये साल की उपाधि कैसे आई? इनका जो ओरिजिनल नाम था ये था भूपति राय। ओके, अब यहाँ पर क्या है, भूपति राय जो हैं ये हुमायूं, हुमायूं और शेरशाह, हुमायूं और शेरशाह के समकालीन नागवंशी शासक हैं। ओके, और ये जो है पहले, पहले नागवंशी शासक हैं, पहले नागवंशी शासक हैं जिन्होंने अपने नाम में साल की उपाधि धारण की है। ओके, जिस तरह से मधुकर्ण ने अपने नाम में कर्ण की उपाधि धारण की, उसी तरह से वैरी साल जो है अपने नाम में साल की उपाधि धारण करते हैं। लेकिन क्यों? वहां पर तो था भीमकर्ण के समय कि भीमकर्ण जो है ये कलचुरी शासक लक्ष्मीकर्ण को पराजित करते हैं और उनके नाम में जो जुड़ा हुआ कर्ण वो उस वो जो है अपने नाम में जोड़ लेते हैं। ये था भीमकर्ण के बारे में। वैरी साल में क्या है कि ये जो है शेरशाह, आप कह सकते हैं कि शेरशाह के ये फैन हैं, और ओके, और इन्होंने शेरशाह की बहुत सी मदद की है बहुत सारे युद्ध को जीतने में। तो शेरशाह, ये शेरशाह स्टार्टिंग में नहीं था, ये जो है शेर खान था। और ये क्या करता है कि हुमायूं को जब पराजित करता है तो अपने नाम में शेरशाह जोड़ लेता है, अपना नाम शेरशाह कर लेता है। ओके, तो ये जो है इन्हीं से प्रेरित होकर अपना नाम भूपति राय जो है नाम चेंज करता है और फिर वैरी साल कर लेता है। क्या कर लेता है? वैरी साल कर लेता है। ओके, तो अब यहाँ पर क्या है, ये तो हो गया कि इन्होंने अपना नाम चेंज क्यों किया, ठीक है। तो ये मैंने बताया कि साल धारण करने वाला ये पहले नागवंशी शासक हैं, ये पॉइंट हो गया, और ये हुमायूं शेरशाह के जो है समकालीन है, बस ये पॉइंट बनता है वैरी साल के समय। उसके बाद नागवंशावली अगर आप देखेंगे बेनीराम मेहता का, तो आपको ये पता चलेगा कि वैरी साल के बाद जो नंबर आता है वो दुर्जन साल का आता है। लेकिन बहुत सारे बुक्स में, बहुत सारी जगह जो है ये लिखा हुआ है कि वैरी साल के बाद मधुकर्ण शाह का नंबर आना चाहिए। ओके, मधुकर्ण शाह का नंबर आना चाहिए। तो मैं मधुकर्ण शाह के बारे में बता रहा हूँ। देखिए आपसे ये कभी नहीं पूछेगा किसके बाद कौन आ रहा है। ओके, किस शासक से कौन से फैक्ट्स जुड़े हुए हैं, ये इंपॉर्टेंट है मधुकर्ण शाह के बारे में। तो मधुकर्ण शाह जो है, देखिए मधुकर्ण शाह जो है ये अकबर के समकालीन है। मधुकर्ण शाह जो है ये अकबर के समकालीन है और पंद्रह सौ पचासी में, पंद्रह सौ पचासी में जो है आ, क्या होता है कि अकबर के सेनापति, अकबर के सेनापति, अकबर के सेनापति क्या नाम है? इसका नाम है शाहबाज, शाहबाज खान कंबोह, ये इनके सेनापति का नाम है। तो ये जो है खुखरा पे आक्रमण करते हैं। अभी तक राजधानी क्या है? खुखरा। खुखरा किसने बनाया है? भीमकर्ण ने बनाया है। ओके, चुटिया से परिवर्तित करके। तो खुखरा पर ये आक्रमण करते हैं और फिर मधुकर्ण शाह को टैक्स देने के लिए जो है, या फिर यूं कहें कि मुगल के अधीन आने के लिए ये मधुकर्ण शाह को मजबूर कर देते हैं पंद्रह सौ पचासी में आक्रमण करके। ओके, इसके बाद आता है नंबर दुर्जन साल का। इसके बाद नंबर आता है दुर्जन साल का। लेकिन दुर्जन साल को पढ़ने से पहले हमें ये पढ़ना चाहिए कि झारखंड के क्षेत्र में ये जो हीरा पाए जाने की चर्चा मिलती है, ये कैसे मिलती है, कहाँ कहाँ मिलती है, क्योंकि दुर्जन साल का संबंध कहीं ना कहीं हीरा से है और ये बहुत ही बड़ा पारखी था हीरा का, और यही कारण है कि इनको गिरफ्तार किया गया था और यही कारण है कि इनको छोड़ा गया था। दोनों का कारण हीरा ही है। कैसे, जब मैं आपको दुर्जन साल पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा। अभी मैं आपको बता रहा हूं हीरा के बारे में कि झारखंड के क्षेत्र में हीरा का जो पाया जाना है, ये इस ये जो चर्चा है कहाँ तक सही है और कहाँ कहाँ ये चर्चा मिलती है। ओके, फिर हम लोग पढ़ेंगे दुर्जन साल के बारे में। तो देखिए वैरी साल से ही थोड़ा स्टार्ट होता है। वैरी साल मैंने आपको बताया भूपति राय के बारे में। तो यहाँ पर क्या है कि अकबर काल में क्या है कि मुगलों का अकबर काल में जब जब अकबर बादशाह थे तो उसी समय मुगलों का ध्यान जो है झारखंड के क्षेत्र में होता है। क्यों, ऐसा क्या हो जाता है झारखंड में? एक तो ये मंशा है कि सभी क्षेत्रों को हम अपने अधीन लाएंगे, पहला चीज, ठीक है। पहला चीज क्या हो गया कि सभी क्षेत्रों को अपने अधीन लाएंगे, और दूसरा क्षेत्र, दूसरा रीजन क्या है कि इस क्षेत्र में हीरा पाए जाने की चर्चा मिलती थी। ओके, और ये कहाँ, कोयल नदी, कहीं कहीं लिखा हुआ है कोयल के बदले शंख नदी। तो ये जो नदी है, इस नदी के क्षेत्र में, इस नदी में हीरा पाए जाने की चर्चा मिलती थी। तो पहला तो ये था कि अकबर के काल में क्या है कि मुगल के बहुत से विद्रोही भी इस क्षेत्र में रहते थे, पहला रीजन ये हो गया। और दूसरा रीजन ये हो गया कि यहाँ पर हीरा का पाया जाना।
इन दो कारणों से इस पर जो है आक्रमण होता है। ओके, इस पर आक्रमण होता है और यही कारण है कि मधुकर्ण शाह के समय 1585 में अकबर के सेनापति, उनका नाम क्या है, शाहबाज खान कंबो, ये आक्रमण करते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये हमें जानना चाहिए, तब हम 2000 साल पढ़ेंगे। झारखंड, झारखंड के क्षेत्र में, झारखंड के क्षेत्र में हीरा का पाया जाना, हीरा का पाया जाना। ठीक है, देखिए ये है क्या, अकबर काल से ही नागवंशियों के जो क्षेत्र हैं तो उसमें हीरा पाए जाने की चर्चा मिलती है। और मुगलों को पता था, मुगलों को पता था कि इस क्षेत्र में हीरा पाया जाता है, क्योंकि इसकी चर्चा पता कैसे चला, इसकी चर्चा बहुत सारे ग्रंथों में की गई है। बहुत सारे ग्रंथों में ये लिखा हुआ है कि झारखंड के क्षेत्र में हीरा पाया जाता है। एक दो एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं, जैसे जो है ज्योग्राफी, ज्योग्राफिया, जिसको टॉलमी ने लिखा है, तो इसमें ये चर्चा मिलती है। इसमें ये कहा गया है कि इस क्षेत्र में एक नदी है और उस नदी को एडमास नदी कहा गया है। क्या कहा गया है? एडमास नदी। ओके, ग्रीक में एडमास का मतलब होता है हीरा। ये जो एडमास नदी है ये गुमला का, गुमला का शंख नदी है। ये कैसे पता चला? ये पता चला एडमास नदी गुमला का शंख नदी है, ये पता चला जे डब्ल्यू मैक्रिंडल ने अपनी एक पुस्तक जिसका नाम है ancient, ancient India is described by Ptolemy, मतलब टॉलमी की जो पुस्तक है ज्योग्राफिया, टॉलमी ने इंडिया की जो चर्चा की है तो उसका एक तरह से टिप्पणी है जिसको जे डब्ल्यू मैक्रिंडल ने लिखा है, तो उसी में इन्होंने बताया कि ये एडमास नदी और कोई नहीं गुमला का शंख नदी है और इस क्षेत्र में हीरा पाया जाता है। तो ये दो लोग टॉलमी और जे डब्ल्यू मैक्रिंडल, इन्होंने पुष्टि की इस चीज की। ये पहला पॉइंट हो गया। मैं प्रूफ दे रहा हूं, ठीक है, कि कहाँ कहाँ मिलता है, यही सबसे पॉइंट जो है, यही सबसे मार्क्स मिलते हैं। ओके, आप इसको जान लीजिए, Jssc के लिए उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन क्या है कि फैक्ट्स आपके दिमाग में कंसेप्ट के माध्यम से बैठे रहेंगे। ओके, दूसरा ये हो गया कि चेपुंजियो की जो पुस्तक है इसका नाम है हिस्टावरे, हिस्टावरे डू जोआयकस। ये चेपुंजियो की पुस्तक है और इस पुस्तक में ये पता चलता है कि संसार, संसार के छह स्थानों से, संसार की बात हो रही है, पूरे वर्ल्ड में छह स्थानों से हीरा पाया जाता है। उसमें से एक स्थान क्या है? उसमें से एक स्थान है जो बंगाल राज्य की एक नदी है, जो कि उसमें बंगाल के क्षेत्र में ही था, तो इसलिए बंगाल लिखा गया है। तो बंगाल राज्य की एक नदी है, उसका नाम है क्या? ब्राह्मणी नदी।
ब्राह्मणी नदी जो कि रांची क्षेत्र में है, ऐसा लिखा गया है। ओके, इस पुस्तक में ऐसा लिखा गया है। और इसी नदी को, इसी नदी को अकबरनामा में, इसी नदी को अकबरनामा में शंख नदी बताया गया है। ओके, जो कि गुमला, गुमला का है। गुमला पहले रांची का ही क्षेत्र था। ओके, तो ये शंख नदी बताया गया। ये दो पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट है कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है, कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है, कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है, इसमें भी इस क्षेत्र की चर्चा मिलती है। और ये कहा जाता है कि इंद्रवानक नामक एक स्थान है इस क्षेत्र में, यहाँ से हीरा पाया जाता है। ओके, तो ये क्या है कि इतने सारे फैक्ट्स हैं जो कि सपोर्ट करते हैं कि इस क्षेत्र में हीरा पाया जाता था। ओके, और यही कारण है कि मुगलों का जो है आकर्षण, मुगलों का आकर्षण इस क्षेत्र में होता है। पहला क्या था? पहला ये था कि इस क्षेत्र में मुगल के बहुत से विरोधियों का ये ठहराव हुआ करता था। पहला रीजन ये था कि अपने विद्रोहियों से ये निपटना चाहता था। दूसरा ये था कि बहुत सारे ग्रंथों में झारखंड के क्षेत्र से हीरा पाए जाने की चर्चा मिलती है, तो हीरा के लिए भी आ, मुगल ने यहाँ पर आक्रमण किया था। अब इनके बाद हम लोग पढ़ेंगे दुर्जन साल और किस तरह से एक हीरा जो है, एक ही नहीं मतलब हीरा का पाया जाना दुर्जन साल की गिरफ्तारी का कारण बनता है और हीरा ही दुर्जन साल की मुक्ति का भी कारण बनता है, मतलब कैसे उनको छोड़ा जाता है जेल से। तो ये जो है हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। यहाँ तक आप समझ गए होंगे, इसको एक बार आप रिवाइज कर लीजिएगा। ये जो क्लास नोट्स है, ये जो मैंने लिखा है रिवीजन के लिए, आपको ये जो है पीडीएफ दे दिया जाएगा टेलीग्राम में। जो भी क्लासेस होते हैं वो टेलीग्राम में उसकी सूचना दी जाती है, तो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके बाद हम लोग दुर्जन साल स्टार्ट करेंगे, उसमें बहुत सारे फैक्ट्स पढ़ने हैं, इसलिए ये अभी हम लोग नहीं पढ़ेंगे, अगले क्लास में पढ़ेंगे। ओके, तो चलिए मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो में। धन्यवाद।